हेलो नमस्कार साथियों, welcome to royal study. दोस्तों आज के इस वीडियो में SSC MTS analysis की नेक्स्ट वीडियो हम लेकर आ चुके हैं आप सभी के लिए। और आज 17 अक्टूबर 2024 को हम फ़र्स्ट शिफ्ट का जो एनालिसिस है ये इस वीडियो में बेसिकली कवर करेंगे। क्लियर है? तो ऑल 25 के 25 जो क्वेश्चन है ये हमें मिल चुके हैं। तो पूरे 100% ऑथेंटिक जो क्वेश्चन है, एक्यूरेट जो एनालिसिस है ये बेसिकली हम आपको इस वीडियो में कवर करवाने वाले हैं। सो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि पूरे वीडियो तक लास्ट तक आप बने रहेगा। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, देखिए कल वाली जो पीडीएफ थी हमने अपडेट कर दी है, इससे पहले वाली भी पीडीएफ हमने अपडेट कर दी है एप्लीकेशन पर, टेलीग्राम पर। तो आप एप्लीकेशन को और टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। इन दोनों के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। क्लियर है? और गाइज इस वीडियो में हम जीके, इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग चारों सब्जेक्ट का जो एनालिसिस है ये कवर करेंगे, तो आप सभी लास्ट तक बने रहेगा। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करके रखा है उन सभी से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो है सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। चलिए जीके, जीएस, करंट अफेयर को सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, उसके बाद में इंग्लिश, फिर मैथ्स, फिर रीजनिंग की ओर हम आगे बढ़ते चलेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, विजयालय भारत के किस राजवंश से संबंधित है? करेक्ट आंसर आपका चोल डायनेस्टी या चोल राजवंश आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। Vijayalaya belong to which dynasty of India, तो आपका चोला जो है करेक्ट आंसर रहेगा। विजयालय जो है ये चोल राजवंश से संबंधित है। देखिए विजयालय शाही चोल राजवंश का प्रवर्तक था, जो भारतीय इतिहास के सबसे शानदार साम्राज्यों या अंपायर में से एक था। और विजयालय ने 8वीं शताब्दी में तंजोर साम्राज्य का अधिग्रहण किया और पल्लवों को हराकर चोलों के उदय का नेतृत्व किया था। इसलिए तंजोर का तंजोर जो है इसको प्रसिद्ध चोल साम्राज्य के पहले राजधानी के रूप में बनाया गया था। राजेंद्र चोल तृतीय चोल वंश के अंतिम राजा हुआ करते थे। अब बात करें कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन की, जैसे कि चालुक्य के बारे में, तो चालुक्य वंश एक शास्त्रीय भारतीय राजवंश था जिसने जो है छठवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच में दक्षिण और जो मध्य भारत था इसके बड़े हिस्से पर शासन किया था। चेर जो वंश था इसके प्रवर्तक उथियान चेरल अथान थे। पाल डायनेस्टी की बात करें तो 8वीं से 12वीं शताब्दी तक बिहार, बंगाल और भारत में शासन करने वाला ये राजवंश था पाल वंश। गाइज ये हमारी SSC MTS की स्पेशल टेस्ट सीरीज है और ये बिल्कुल नई टेस्ट सीरीज है लेटेस्ट पैटर्न की। ये सिर्फ उनपचास रुपये में आपको मिल रही है। तो अगी अगर अभी तक आपने इसमें एनरोल नहीं किया है और अभी आप नए नए जुड़े हैं हमसे, तो आपके लिए बेस्ट चांस है, बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए, क्योंकि हमने टेलीग्राम पर जितने भी सारे टॉपिक डाले हैं मैथ्स, रीजनिंग, जीके और इंग्लिश के, वो सारे टॉपिक्स आपके एग्जाम में भी क्वेश्चंस आ रहे हैं और वो सारे टॉपिक इस टेस्ट सीरीज़ में आपको कवर करवाए हुए हैं। तो आप जाकर जरूर चेकआउट कर लीजिएगा एक बार।
अगर वो टॉपिक आपने नहीं देखे तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके देख सकते हैं, हमने पूरा टेलीग्राम पर डाल दिया है। तो ये सारे टॉपिक आपको कवर करवा रखे हैं और एक एक जो टॉपिक है इसके भी आपको कई सारे टेस्ट मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, प्लस ट्वेंटी आपको एफ एल टी मिलेंगे और एटीन प्लस आपको जो है पी वाई क्यूज़ मिलेंगे, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। तो ये सारे हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में है ये एफ एल टी और पी वाई क्यूज़, बाकी का हिंदी में आपको देखने को मिल जाएगा। तो सारी चीज़ें हैं, कोई डाउट कुछ क्वेरीज है नंबर पर भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये बेस्ट चांस है, बेस्ट अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए, क्योंकि इतनी कम प्राइस में कोई भी आपको नहीं देता है, कहीं भी आप चले जाइएगा। चलिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इसके बारे में और अधिक जानकारी आप ले सकते हैं और डेमो एटलीस्ट आप एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, घग्गे नज़ीर खान किस घराने से संबंधित है? तो इनका संबंध है मेवाती घराना से। नज़ीर खान जिन्हें आमतौर पर घग्गे नज़ीर खान या फिर जोधपुर वाले नज़ीर खान के नाम से जाना जाता है, एक भारतीय शास्त्रीय गायक थे और अपने बड़े भाई वाहिद जो खान थे इनके साथ मिलकर इन्होंने जो है मेवाती घराना की स्थापना की थी, जिसे बाद में पंडित जसराज ने लोकप्रिय बनाया था। अब बात करें मेवाती घराने की, तो मेवाती जो घराना है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक संगीत प्रशिक्षु जनजाति और पंडित जसराज की संगीत वंशावली होने के लिए प्रसिद्ध है। इसकी स्थापना 19वीं सदी के अंत में इंदौर के भाई थे उस्ताद घग्गे नज़ीर खां और उस्ताद वाहिद खां, इन दोनों भाई ने मिलकर होल कोर्ट में इसकी स्थापना की थी, इसके मेवाती घराने की। और ये जो घराना एक पारंपरिक संगीत शैली के लिए स्पेशली जाना जाता है, जो भक्ति पहलू पर विशेष रूप से भजन और अभंग के गायन पर उल्लेखनीय जोर देता है। अगला क्वेश्चन है आपका, गीता चंद्रन को 2007 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया, किस नृत्य से इनका संबंध है? तो इनका संबंध है भरतनाट्यम से। क्लियर है, गीता चंद्रन की यहाँ पर बात की जा रही है। तो भारतीय गायिका और नृत्यांगना है गीता चंद्रन, भरतनाट्यम में माहिर है ये। उन्होंने कर्नाटक संगीत का प्रशिक्षण लिया था और भारत में एक अग्रणी और प्रसिद्ध भरतनाट्यम कलाकार है ये। उन्होंने थिएटर, नृत्य, शिक्षा, वीडियोग्राफी और फिल्मों में भी काम किया है। गीता चंद्रन ने शास्त्रीय कलाओं में अपने कौशल को आगे बढ़ाने के लिए नर्तकियों, संगीतकारों, रचयिता, लेखकों, कवियों, चित्रकारों, रंगमंच के हस्तियों, शिक्षाविदों, दार्शनिकों, भाषाविदों, कॉस्ट्यूम्स और फैशन डिजाइनरों और अन्य लोगों के साथ में काम किया है। भरतनाट्यम अभिनय में उनका प्रशिक्षण उनके पहले गुरु अभिनय सरस्वती के चरणों में शुरू हुआ था और उसके बाद गुरु जमुना कृष्णन और श्रीमती कलानिधि नारायण द्वारा उनकी क्षमताओं में सुधार करने में उनकी सहायता की गई। वर्ष 2016 के लिए भरतनाट्यम के लिए संगीत नाटक जो अकादमी पुरस्कार है ये गीता चंद्रन को प्रदान किया गया था। साथ ही गीता चंद्रन को कला में उनके योगदान के लिए 2007 में भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्मश्री भी मिला था। तो यहीं से क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है, यानी कि गया है ये क्वेश्चन आपका।
आगे क्वेश्चन आपका यहाँ से बन सकता है, संगीत नाटक अकादमी से आपको पता ही है लगातार क्वेश्चंस आपके बन रहे हैं, तो आप इसको भी अच्छे से थोड़ा सा देख के जाइएगा, क्योंकि लगातार आपके एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चन संगीत नाटक अकादमी से काफ़ी ज़्यादा आपका जो क्वेश्चन है बन रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका देवदास और परिणीति, है ना, परिणीता उपन्यास किसने लिखा था? Who wrote the novel Devdas and Parineeta? तो ये लिखा शरत चंद्र चट्टोपाध्याय, आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देवदास एक बंगाली प्रणय उपन्यास है जिसे शरत चंद्र चट्टोपाध्याय ने लिखा है और शरत चंद्र चट्टोपाध्याय का जो उपन्यास है न्यारा था, उपनाम, इनका उपनाम था न्यारा और उन्हें अनिल या अनिला देवी के नाम से भी जाना जाता था। भारत के सर्वकालिक सबसे लोकप्रिय और सबसे ज़्यादा अनुदित लेखकों में से एक शरत चंद्र थे, है ना। तो प्रकाशन जो वर्ष था इसका, किसकी बात की जा रही है? देवदास की, देवदास उपन्यास की प्रकाशन वर्ष था 1917 और रचनाकार थे शरत चंद्र चट्टोपाध्याय। पात्र की अगर अपन बात करें इसमें तो देवदास थे एक तो पारो, चंद्रमुखी, भोलानाथ, नारायण मुखर्जी, नीलकंठ, धर्मदास, मनोरमा, हरिमती, भुवन चौधरी, महेंद्र दास और यशोदा, ये सारे इसके पात्र थे देवदास उपन्यास के, तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है लॉर्ड कर्जन ने बंगाल जो विभाजन था इसकी घोषणा किस वर्ष की थी? इन विच ऑफ ईयर, देखिए in which year did Lord Curzon announce the partition of Bengal? तो करेक्ट आंसर 1905 रहेगा। 1905 में लॉर्ड कर्जन ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन की घोषणा की थी। बंगाल को दो भागों में बांटने का विचार दिया, विचार था बंगाल और देखिए एक तो मेन बंगाल और एक पूर्वी बंगाल। तो बंगाल जो है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल और बिहार, देखिए पश्चिम बंगाल, बिहार और उड़ीसा को बंगाल के अधीन रखा गया था, जबकि बंगाल और असम के शेष हिस्से ने पूर्वी जो बंगाल था इसका गठन किया था। कलकत्ता को बंगाल की राजधानी और ढाका को पूर्वी बंगाल की राजधानी बनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, संसद की सदस्यता के लिए योग्यता किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? संसद की सदस्यता के लिए योग्यता, qualification for membership of parliament comes under which article? तो ये किस अंतर आर्टिकल के अंतर्गत आता है? तो ये आता है आर्टिकल 84, करेक्ट आंसर आएगा। अनुच्छेद 84 में संसद के सदस्य बनने की योग्यता का वर्णन किया गया है, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा शामिल है। तो संसद के किसी भी सदन का सदस्य बनने की जो योग्यता होती है वह पहली तो यह होनी चाहिए कि भारत का नागरिक होना चाहिए और उसे पुष्टि की शपथ बनानी और सदस्यता लेनी चाहिए। उसे लोकसभा के मामले में 25 वर्ष से कम और राज्यसभा के मामले में 30 वर्ष से कम आयु का नहीं होना चाहिए। उसके पास संसद द्वारा निर्धारित अन्य योग्यताएं भी होनी चाहिए। अब बात करते हैं आर्टिकल 80 की, तो राज्यों की परिषद की संरचना से रिलेटेड है। देखिए कल भी आपका क्वेश्चन बना था कि राज्यों की जो विधानमंडल है, राज्य विधानमंडल, ये किस अनुच्छेद में आता है। तो इस तरह से आपके क्वेश्चंस लगातार बन रहे हैं, आर्टिकल को अच्छे से देखिएगा। राज्यों की परिषद की संरचना से रिलेटेड है आपका आर्टिकल 80। 75 जो आर्टिकल है प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति से रिलेटेड है, जो कि इसका क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
इसके अलावा आर्टिकल 82 जो है प्रत्येक जनगणना के बाद सीओ का पुनर्निर्धारण, ये बेसिकली इसका वर्णन इसमें मिलता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दक्षिण के चार राजवंश मेल करना था, यानी कि मिलाना था। That the four dynasty जो थी इसका the south of the south recognise. तो यहाँ पर बेसिकली आपको क्या करना था, इनका मेल मिलाना था इनको, और मिलान करने वाला क्वेश्चन था आपका। तो एग्जैक्ट तो हमें नहीं मिल पाया कि क्या ऑप्शंस था, फिर भी हमने तो आपके लिए स्पेशली कोशिश की है कि जहाँ तक हो पाए आपको पूरा कवर करवा पाए। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा, पूरी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। निम्नलिखित में से कौन चालुक्य शासक था? वो among the following was the Chalukya ruler. तो करेक्ट आंसर पुलकेशन प्रथम, एक तो यह था, कीर्तिवर्तम कीर्तिवर्मन प्रथम, मंगलेश, पुलकेशन द्वितीय, विक्रमादित्य प्रथम और कीर्तिवर्मन द्वितीय। ये चालुक्य वंश के कुछ प्रसिद्ध शासक थे। तो यहीं पे से आपको जो भी मिलान करना वाला था इनमें से आप देख लीजिएगा चालुक्य डायनेस्टी के। तो इसके अलावा एक और क्वेश्चन था इस तरह से कि निम्नलिखित में से कौन चालुक्य वंश के संस्थापक थे? तो ये थे पुलकेशन प्रथम। देखिए पुलकेशन जो प्रथम है इनसे ऑलरेडी क्वेश्चन बन चुका है, आगे भी क्वेश्चन बनेगा तो अच्छे से देख के जाइए इनके बारे में। पुलकेशन प्रथम चालुक्य वंश का संस्थापक था और उसने वादामी यानी कि वातापी में अपनी राजधानी स्थापित की थी। कीर्तिवर्मन प्रथम पुलकेशन प्रथम का पुत्र था। तो विजयादित्य चालुक्य वंश का सबसे लंबे समय तक शासन करने वाला राजा था। पुलकेशन प्रथम ने पल्लव वंश के महेंद्र वर्मन प्रथम को हराया था। चालुक्य वंश के अंतिम राजा कीर्तिवर्मन द्वितीय को दंतिदुर्ग ने हराया था। अब बात करते हैं हम जो दक्षिण भारत के जो राजवंश है उनके बारे में, जहां से क्वेश्चन आपका बना था मेल करने वाले, तो उन पॉइंट को देख लेते हैं। देखिए चोल राजवंश की अगर अपन बात करें, चोल डायनेस्टी की, तो चोल राजवंश जो है दक्षिण भारत के राजवंशों में से एक था और इसका जो शासन था लगभग नौवीं से तेरहवीं शताब्दी तक चला था। चोल राजवंश ने दक्षिण भारत के कला, साहित्य और संस्कृति को बढ़ावा दिया था। विशेष रूप से तंजावुर और चिदम्बरम क्षेत्रों में अपना प्रभाव उसने दिखाया था। बात करें पांड्य डायनेस्टी या पांड्य राजवंश की, तो पांड्य राजवंश दक्षिण भारत के तमिलनाडु क्षेत्र में शासन करता था और इसका शासनकाल लगभग चौदह चौदहवीं से सत्रहवीं सदी तक रहा था। इस राजवंश के शासकों ने तमिल कला, संस्कृति, साहित्य को प्रमोट किया और महत्वपूर्ण नाटकों और काव्य संरचनाओं या रचनाओं का योगदान दिया था। बात करें राष्ट्रकूट राजवंश की, राष्ट्रकूट डायनेस्टी की, तो आठवीं से दसवीं सदी के बीच दक्षिण भारत में शासन करता था ये। इसका मुख्य केंद्र कल्याण, आजकल कल्याण महाराष्ट्र था और इस राजवंश ने कला, शिल्प कला, धर्म के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। बात करें चेर राजवंश की, चेर डायनेस्टी की, तो तमिलनाडु क्षेत्र के आसपास शासन करता था ये और इसका शासनकाल था लगभग एकवीं सदी से बारहवीं शताब्दी तक सदी तक। और इस राजवंश के शासकों ने तमिल साहित्य कला को बढ़ावा दिया। विभिन्न कृषि और व्यापार क्षेत्रों में उनका प्रभाव हुआ करता था। अगला क्वेश्चन आपका पल्लव डायनेस्टी से है। पल्लव डायनेस्टी का सामंत कौन था? इस तरह से क्वेश्चन था कि वो was the feudatory of Pallava dynasty. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नंदी वर्मन और नरसिंह वर्मन। इन्हीं में से ऑप्शन आई थिंक आपको मिला होगा।
है ना। पल्लव वंश का जो सामंत था ये था नंदीवर्मन और नरसिंह वर्मन। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखिए पल्लव राजा के दो महत्वपूर्ण सामंत थे, नर नंदीवर्मन और नरसिंह वर्मन थे, इस तरह से। इसके अलावा पल्लव वंश के शत्रु यानी प्रतिद्वंदी समूह में चालुक्य और चोल शामिल थे। तो ये हमने जो आपको कलर डिफरेंट कलर दिख रहा है, इसमें आपको अगर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपको मिला हो तो आप इनके साथ भी जा सकते हैं, इसलिए हमने ये डाला है। क्लियर है। तो कुछ लोग बता रहे हैं कि शत्रु पूछा था, पल्लव वंश का शत्रु या प्रतिद्वंदी कौन था, इस तरह से। और कुछ लोग बता रहे थे कि उनके सामंत पूछा था, जिसमें विजय लाल भी इस तरह से आंसर है इसका। तो इसलिए हमने डाले थे कि आप जिस हिसाब से आपको ऑप्शंस मिले, अगर आपको नंदी वर्मन नरसिंह वर्मन ना मिला हो, चालुक्य चोल भी ना मिला हो, तो विजयालय आपको मिला होगा, तो ये जाएगा। फिर इस तरह से हमने डाले हैं। जो सिचुएशन आपकी ऑप्शंस को देखकर बनी होगी उसके अकॉर्डिंग आप एज ए यहाँ से देखकर उनको जो है क्लिक कर सकते हैं। क्लियर है। तो आपका जो भी हो आप देख लीजिएगा थोड़ा सा इसके बारे में, हमने आपको पूरा क्लियरिफिकेशन जो है इसके बारे में दे दिया है। तो पल्लव वंश का सामंत जो है इसके बारे में आई थिंक आपका क्लियर हो चुका है। पल्लव वंश के शत्रु यानी प्रतिद्वंदी समूह में चालुक्य और चोल शामिल थे। सिंह विष्णु जो था यह पल्लव वंश का संस्थापक था। पल्लव राजवंश के एक सामंत विजयालय ने 850 के आसपास पांड्य राजवंश और पल्लव राजवंश के बीच संघर्ष से उत्पन्न अवसर का लाभ उठाते हुए मुथारेयार से तंजावुर पर कब्जा कर लिया और मध्ययुगीन चोल राजवंश की शाही वंशावली जो है इसकी स्थापना की थी। बात करें पल्लव पल्लव वंश के लिए स्पेशली जो पॉइंट है, जैसे कि कालभरा कालाभरा ने तमिल देश में संगम युग के बाद 250 वर्षों के लिए शासन किया था। पल्लव वंश टोंडिम मंडलम में स्थित था और इसकी जो राजधानी थी कांचीपुरम थी। पल्लव का स्रोत विवादित था, जबकि कई जो है उन्हें मूल निवासी मानते थे। उन्हों, उन्होंने संस्कृत और प्राकृत में पहले के शिलालेख जारी किए और ब्राह्मणवाद को संरक्षण दिया। समुद्रगुप्त ने अपने दक्षिण अभियान में विष्णुगुप्त को हराया था और निम्न तालिका संबंधित योगदान के साथ पल्लव शासकों की सूची दिखाती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्थानांतरण कृषि किन राज्यों में प्रचलित है? तो असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। इन्हीं में से आपको ऑप्शन मिला था। अब एक मिला हो तो ठीक है, अब ये सारे मिले थे तो भी ठीक है। तो स्थानांतरण कृषि या झूम कृषि भी इसको कहा जाता है। भारत के उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं इनमें प्रचलित है, विशेष करके असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम और नागालैंड में। ये क्वेश्चन इससे पहले भी आपका बन चुका है, आज आपका ये दूसरी बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जा रहा है। तो इसके अलावा ये जो है मध्य प्रदेश के बस्तर जिले के, देखिए मध्य प्रदेश, इसके अलावा जो छत्तीसगढ़ का बस्तर है इस जिले में इसे पेंडा, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का बस्तर जिले में से पेंडा, बेवर, दहिया और देहा, है ना, देपा या कुमारी के नाम से जाना जाता है। इसे स्लेस एंड बर्न फार्मिंग भी कहा जाता है, जलाओ और, है ना, जलाओ कृषि या जलाओ और करो, खेती करो, इस तरह से कृषि इसको कहा जाता है। इसमें उस इलाके में मौजूद वनस्पति को जलाकर जमीन को साफ किया जाता है। जली हुई जमीन में पोटास होता है, जिससे मिट्टी की पोषण जो सामग्री है ये बेसिकली बढ़ती है। अगला क्वेश्चन है, संसद की सदस्यता के लिए योग्यता का मुद्दा भारत के संविधान के निम्नलिखित में से किस आर्टिकल के अंतर्गत आता है? आर्टिकल 84। ये क्वेश्चन ऊपर ऑलरेडी हम कवर करवा चुके हैं आपको, तो यही क्वेश्चन आपका पूछा गया। आर्टिकल 84 में संसद के सदस्य बनने की योग्यता का वर्णन किया गया, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा शामिल है। आर्टिकल 81 की बात करें तो इस संबद्धता और मान्यता के लिए शर्तें के बारे में है। आर्टिकल 82 अनुदान की अनुमति की प्रक्रिया के बारे में, आर्टिकल 83 संबद्धता की प्रक्रिया के बारे में है और आर्टिकल 84 संस्थानों की मान्यता की प्रक्रिया के बारे में बात करता है। तो ये सारे आपको आर्टिकल स्पेशली याद रखना है, आर्टिकल सारे आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत की पहली विश्व कप विजेता क्रिकेट टीम का कप्तान कौन था? वो was the captain of India's first world cup winning cricket team. Kapil Dev correct answer आप का हो जाएगा। अब देख सकते हैं आप इस सेम फॉर्मेट का जो क्वेश्चन है इससे कितनी बार क्वेश्चन बन चुका है, तीसरी या चौथी बार इससे क्वेश्चन आज बन रहा है। तो आप अच्छे से देखिएगा, क्वेश्चन रिपीटेड ही आ रहा है, वही क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है तो उससे क्वेश्चन नया नहीं कह सकते हम, है ना। तो क्वेश्चन तो वही है आपका जो पहले से पूछे जा रहा है। ये जो है 9 जून से 25 जून उन्नीस सौ तिरासी तक इंग्लैंड और वेल्स में आयोजित किया गया था और भारत ने वेस्टइंडीज को कपिल देव की कप्तानी में प्रतिष्ठित ट्रॉफी जीतने के लिए 43 रनों से हराया था। विश्व कप का जो आयोजन है हर 4 वर्ष में आईसीसी द्वारा किया जाता है, जिसका जो मुख्यालय दुबई में स्थित है आईसीसी, जिसके प्रमुख मनोज साहनी सीईओ। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है, आईसीसी के जो हेड बने हैं अभी हाल ही में, ये कौन बने हैं? ये बने हैं अभी जे शाह, जे शाह आईसीसी के अध्यक्ष। तो आपको याद रखना है जे शाह ये बने हैं। और अगला बीसीसी जो आईसीसी विश्व कप जो है 2023 भारत में आयोजित किया गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मुस्लिम लोगों का शोक पर्व जो है कौन सा है? मुहर्रम आपका करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए मुहर्रम जो है इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है और 4 पवित्र महीनों में से एक, जिसमें इस्लाम में युद्ध करना निषिद्ध है। तो मियाँ इस्लाम में मुहर्रम का 10वां दिन, जिसे आशूरा के रूप में जाना जाता है, इस्लामी पैगंबर मोहम्मद के पोते हुसैन इब्न अली की मृत्यु का स्मरण कराता है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक के अनुसार स्विमिंग पूल की लंबाई कितनी होती है? तो ये 50 मीटर एक सौ चौंसठ फीट होती है। क्लियर है। ओलंपिक पूल की लंबाई ठीक 50 मीटर होनी चाहिए यदि शुरुआती छोर पर स्वचालित आधिकारिक उपकरण टच पैनल है तो। लंबाई को सुनिश्चित करना चाहिए कि दो पैनलों के बीच आवश्यक दूरी अभी भी 50 मीटर है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कार्बनाइजेशन क्या होता है? तो कार्बनिक पदार्थों को कार्बन या कार्बन युक्त अवशेषों में बदलने की प्रक्रिया कार्बनाइजेशन होता है। कार्बनाइजेशन यानी कार्बनिक कार्बनिक पदार्थों को कार्बन या कार्बन युक्त अवशेषों में बदलने की प्रक्रिया है। ये एक धीमी पायरोलिसिस प्रक्रिया है जो ऑक्सीजन मुक्त वातावरण में होती है। कार्बनाइजेशन की प्रक्रिया में जटिल कार्बन युक्त पदार्थ जैसे लकड़ी या कृषि अवशेष को गर्म करके मूल कार्बन और रासायनिक यौगिक में तोड़ा जाता है। अगला क्वेश्चन है 2004-5 बहुआयामी गरीबी सूचकांक में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले का परसेंटेज आपसे पूछा था, तो ये था 37.2%। इस कट ऑफ के आधार पर देश में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों का जो परसेंटेज है 1993-94 में 45.3% था, जो घटकर 2004-5 में ये हो गया 37.2% और 2009-10 में और भी कम होकर ये 29.8% हो गया, तो आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन 2023 अक्टूबर में रघुवर दास किस राज्य के राज्यपाल बने हैं? Raghubar Das become the governor of which state in October 2023? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। और गाइस ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम इस तरह के कवर करवा चुके हैं, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री वाला। स्पेशली वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, अभी हमने रिसेंटली वीडियो दिया था आपको, तो आप जरूर से वीडियो जाकर देखिएगा, उसमें काफ़ी अच्छे से यूनिक तरीके से हमने आपको बताया ताकि आपको देखते ही याद सारी चीज़ें हो जाए। तो आप देख कर जाइएगा, सीधे सीधे क्वेश्चन वहाँ से बन रहे हैं, डेफिनेटली आपको वहाँ से क्वेश्चन आगे भी देखने को मिलेंगे। 18 अक्टूबर 2023 की बात है, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, है ना, इनको मुख्यमंत्री राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ओडिशा का नया राज्यपाल नियुक्त किया है। तो ये कहाँ के मुख्यमंत्री है, पहले के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, तो झारखंड राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री हैं रघुवर दास, इनको ओडिशा का नया राज्यपाल बनाया गया है 2023 अक्टूबर में। रघुवर दास की नियुक्ति राज्यपाल पद का कार्यभार संभालने की तारीख से प्रभावी होगी, यानी हो चुकी है क्योंकि 2023 से ये बने हैं। तो रघुवर दास की नियुक्ति के पूर्व भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद की जिम्मेदारी संभाल रहे थे ये। और रघुवर दास झारखंड के पहले गैर आदिवासी मुख्यमंत्री भी रहे हैं। ये 2014 से 19 तक झारखंड के मुख्यमंत्री रहे थे। और वर्ष 2000 में झारखंड के गठन के बाद रघुवर दास जो है अपना कार्यकाल पूरा करने वाले पहले सीएम थे। तो आपको चीज़ें याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, जेमिनी का उल्लेख किसमें किया जा गया है? जेमिनी का उल्लेख किसमें किया गया है? तो महाभारत में। जेमिनी एक प्राचीन भारतीय विद्वान थे जिन्होंने हिंदू दर्शन में मीमांसा स्कूल की स्थापना की। वे पाराशर के पुत्र और उन्हें ऋषि व्यास का शिष्य माना जाता है। तो ऋषि जेमिनी द्वारा लिखित जो प्रसिद्ध पुस्तक है इसका नाम मीमांसा सूत्र है, जो कि 300 से 200 ईसा पूर्व मीमांसा का आधार है। आपको याद रखना है और ये पुस्तक हो सकता है आपसे पूछी जाए। अगला है, पेंदा की खेती किस राज्य में होती है? What are the Jaiminis mention in? पेंदा की जो खेती होती है ये होती है कहाँ पर? ये होती है, देखिए पेंदा की खेती आंध्र प्रदेश में होती है। पेंदा खेती के आदिम रूप को कहते हैं, जिसे तेलुगु में पोडू भी कहते हैं। इस तरह की कृषि में जंगल के इलाकों को जलाकर साफ किया जाता है और उस फिर उस पर जमीन पर फसलें उगाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, एक बच्चे का जो दिल है जब 135 बार प्रति मिनट धड़कता है तो उस प्रक्रिया उसकी जो फ्रिक्वेंसी होती है लगभग कितने हार्ट्स में होती है? तो ये होती है लगभग 2.25 हार्ट्स, है ना, तो आपको याद रखना है।
एक बच्चे का दिल लगभग, देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा याद भी रखना है चीज़ों को, एक बच्चे का दिल 135 बार धड़कने पर उसकी जो फ्रिक्वेंसी है लगभग 2.25 हर्ट्ज होगी। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के गैर कार्य का गलत विकल्प जो था उस तरह से था ये, तो एग्जैक्ट तो ऑप्शंस नहीं मिल पाए, बाकी इस तरह का क्वेश्चन आपका पूछा गया। स्वतंत्रता सेनानियों और उनके संबंधित राज्यों का मिलान करना था। प्रमुख स्वतंत्रता सेनानियों उनके संबंधित राज्यों का मिलान, जैसे कि महात्मा गांधी, इनका संबंध गुजरात से है, सुभाष चंद्र बोस उड़ीसा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर महाराष्ट्र, रानी लक्ष्मीबाई झांसी उत्तर प्रदेश, बाल गंगाधर तिलक महाराष्ट्र, sergeant N H N Jha Bihar, Sardar Vallabh Bhai Patel Gujarat, Bhagat Singh Punjab, Gurudev Rabindranath Thakur जो कि बंगाल, संत तुकाराम महाराष्ट्र, कृष्णन मेनन केरल, इसके अलावा लाला लाजपत राय पंजाब, अशफाक उल्ला खां उत्तर प्रदेश, आचार्य नरेंद्र देव उत्तर प्रदेश, मदर टेरेसा कोलकाता पश्चिम बंगाल। तो इन सभी के पंद्रह के बारे में हमने बता दिया। I think यहीं से आपका बना होगा, जो कि आपका क्लिक यहाँ से आप देखकर कर सकते हैं। अगला है एक सेल से संबंधित जो क्वेश्चन था वो एग्जैक्ट तो नहीं मिलता, तो सेल से इसी तरह से हो सकता है। हमने तीन तरह के टाइप के यहाँ पर एक्सप्लेन किए हैं, जैसे कि रॉबर्ट हुक, इन्होंने जो है सोलह सौ पैंसठ में अपने माइक्रोस्कोप के स्कोप के माध्यम से कोशिका यानी जो सेल थी इसकी खोज की और इसे सेल का जो नाम दिया था इन्होंने ही दिया था रॉबर्ट हुक ने। तो पहली तो ये हो गई। इसके अलावा एंटोनी वान ल्यूवेनहॉक, तो उन्हें जो है पहले सूक्ष्म जीवों का आकलन करने वाले वैज्ञानिकों में से एक माना जाता है। इसके अलावा मैटियास स्लेडेन, उन्होंने जो है और थियोडोर स्वान थे, तो स्ले और स्लेडेन और स्वान इन्होंने मिलकर जो है कोशिका का सिद्धांत था या सेल थ्योरी थी इस ये दी थी। इसके अलावा स्वान जो थे इन्होंने कोशिका सिद्धांत में महत्वपूर्ण योगदान दिया और सभी जीवों की कोशिकाओं को जीवित चीज़ों की मूलभूत इकाई के रूप में भी स्थापित किया था। तो ये स्वान के बारे में भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा वेयर हाउस से संबंधित कोई योजना थी तो किस बैंक ने लॉन्च की थी, इस तरह से क्वेश्चन था आपका, ये भी आपको देख लेना है कि किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से आपके करंट के पूछे जा रहे हैं। अगला है 2011 की जनगणना के अकॉर्डिंग भारत में गरीबी रेखा बीपीएल के नीचे का जो परसेंटेज है कितना है, 22% करेक्ट आंसर रहेगा। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों का जो परसेंटेज है 22% है। गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों का अनुपात 2004-5 में 37.2% से घटकर 11-12 में यह 22% हो गया था। अगला है दो ऐसे प्राचीन जो प्राचीन नृत्य है जो किसी पुराण अगम या फिर वेद में दिया गया था, इस तरह से था, इसलिए एक भी एग्जैक्ट क्वेश्चंस तो नहीं मिल पाया था। बाकी हमने 25 के 25 पूरे पूरे क्वेश्चंस बता दिए जो आज आपके एग्जाम में पूछा गया। 100% एक्यूरेट क्वेश्चंस है जो हमें मिले हैं, सेम टू सेम हमने आपको बताने में आपकी हेल्प की है। क्लियर है? तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करें। अब हम बात करते हैं इंग्लिश, मैथ्स और रीजनिंग की। सबसे पहले इंग्लिश की बात करें, वन वर्ड से एक क्वेश्चन आपका बना है, क्लोज टेस्ट से आपसे तीन क्वेश्चन बेसिकली पूछे गए हैं इंग्लिश में।
और गाइज ये हमारी एमटीएस की स्पेशल टेस्ट सीरीज है जो कि सिर्फ उनपचास रुपये में मिल रही है। लिमिटेड टाइम है, अगर अभी तक आपने इनरोल नहीं किया तो कर लीजिएगा, बेस्ट टाइम है, बेस्ट ऑफर है और काफ़ी कम प्राइस में आपको बेसिकली मिल रही है। इतनी कम प्राइस में आपको अभी भी नहीं मिलेगी। तो ये नंबर है, कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो कॉन्टैक्ट भी आप कर सकते हैं। एसएससी जीडी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, ये भी काफ़ी कम प्राइस में आपको मिल जाएगी और ये हमारी किसकी है, एमपीएसआई की, तो इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिली है। देखिए यहाँ पर बात करें नेक्स्ट तो एरर से एक से दो क्वेश्चन बने, आइटम प्रेसेस से दो से तीन क्वेश्चन पूछे गए, एंटोनियम से दो क्वेश्चन है, सिनोनियम से दो क्वेश्चन है, फिलर से एक क्वेश्चन है आपका, इनकरेक्ट से दो क्वेश्चन है और फिलिंग द ब्लैंक से भी दो क्वेश्चन बेसिकली पूछे गए हैं। मैथ्स में बात करें अलजेब्रा से दो क्वेश्चन है, टू डी थ्री डी से दो से तीन है, सिंबल चेन से एक क्वेश्चन है, परसेंटेज से आपका प्रतिशत से परसेंटेज से एक क्वेश्चन है, प्रॉफिट एंड लॉस से एक से दो क्वेश्चन है और एसआई से एक से दो क्वेश्चन है आपके, एवरेज से एक क्वेश्चन है, नंबर सिस्टम से एक क्वेश्चन है आपका, एलसीएम एचसीएफ से क्वेश्चंस बनाए, सिंप्लीफिकेशन से दो से तीन क्वेश्चन है, रेशियो से एक क्वेश्चन है, पाइप एंड टंकी से क्वेश्चन है आपका, ट्रेन से क्वेश्चन है और एजेस वाला दो क्वेश्चन देखने को मिले हैं। रीजनिंग में बात करें पेपर फोल्डिंग से दो से तीन क्वेश्चन है, सीरीज से एक क्वेश्चन है आपका, वेन डायग्राम से दो से तीन क्वेश्चन है, एनालॉजी से तीन क्वेश्चन है, डाइस से आपके जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ये पूछे गए तीन क्वेश्चन हाँ डाइस से बने हैं। क्लोज से आपका एक से दो क्वेश्चन है, कोडिंग डिकोडिंग से एक से दो क्वेश्चन है, मिरर से एक क्वेश्चन पूछा है, काउंटिंग फिगर से एक क्वेश्चन है और मिसिंग नंबर से दो क्वेश्चन है, फिगर सीरीज से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इन सभी टॉपिक को आप अच्छे से याद रखिएगा क्योंकि यहाँ से आपके एग्जाम में लगातार क्वेश्चन जो है देखने को मिल रहे हैं। क्लियर है? और गाइस आपको बता दें, अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक शेयर भी करते रहेगा क्योंकि इससे ही हमें हेल्प और सपोर्ट मिलती है और इसीलिए हम आपको मोटिवेट होते हैं। तो आप इसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह की जो चीज़ें हैं आप करते रहें, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक भी करें और एक अच्छा सा कमेंट आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से करिएगा। तो ये एमटीएस के स्पेशल टेस्ट सीरीज है, सिर्फ उन पचास रुपये की है। अगर आपके लिए अपने एग्जाम में थोड़ा बहुत भी टाइम है तो आप कर सकते हैं, डेमो चेकआउट कर सकते हैं, लेटेस्ट पैटर्न पर बेस्ड है पूरी की पूरी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एक बार जाकर जरूर से चेकआउट कर लीजिएगा। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए क्या करना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, दोनों के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो जाकर आप ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें व्यवस्थित रूप से मिल जाएगी। क्लियर है? और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उन सभी से रिक्वेस्ट है कि गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट शिफ्ट के एनालिसिस में, तब तक लीजिए हिंद, वंदे मातरम।